Hello guys, welcome to all of you LEARN WITH ME। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel LEARN WITH ME में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। आज हम पढ़ने वाले हैं Blood Relation का Part 5। Part 1, 2, 3, 4 में मैंने आप लोग को सारे क्वेश्चन समझा दिए हैं, बेसिक बता दिया है किस किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। और हमने पजल वाला Blood Relation पढ़ लिया है और हमने कोडेड Blood Relation पढ़ लिया है, ठीक है। इतना हमने कवर कर लिया है। अगर आपने ये सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो इसे पहले देख लीजिएगा, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिएगा, ठीक है, ताकि आप लोग को समझने में आसानी हो। Part 5 में हम पढ़ने वाले हैं इंडिकेटिंग Blood Relation, ठीक है। इंडिकेटिंग Blood Relation की अगर मैं बात करूँ तो बैंकिंग के एग्ज़ाम में ये पीओ और क्लर्क दोनों में पूछा जाता है और हमेशा प्री एग्ज़ाम में पूछा जाता है और 1 मार्क्स का पूछा जाता है। अब इंडिकेटिंग Blood Relation होता क्या है, जैसे कि हम जब छोटे थे तो हमसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते थे, बताओ। जब हम गेम्स खेलते थे तो इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते थे, बताओ आपके पापा की बहन के पति के बेटे के मामा का बेटा आपका क्या लगेगा, ऐसा पूछते थे। बस वही है ये, बिल्कुल इसे ही मैं आप लोग को सॉल्व करना सिखाऊंगी। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन ये रहा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैंने क्वेश्चन रखा है, आप लोगों को जिस लैंग्वेज पे ईजी लगे आप उससे सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं। Pointing to a photograph a boy Shyam said he is the son of the only son of my mother, how is Shyam related to that boy. क्या बोल रहा है? और इस तरीके के जस, जब भी हम इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हम कभी भी स्टार्टिंग से नहीं जाएंगे, हम हमेशा चलेंगे पीछे से। ये एक तरीके की ट्रिक है ताकि पीछे से हमें सॉल्व करने में इजी पड़ता है। हम सामने से जाएंगे तो हम उसमें फंस सकते हैं, ठीक है, इसलिए हम पीछे से जाएंगे और पीछे से हम सॉल्व करेंगे तो बहुत जल्दी हम इसे सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक श्याम नाम का लड़का है, वो एक फ़ोटोग्राफ की तरफ इशारा करता है और बोलता है कि वह क्या है, एक बॉय है श्याम। इसमें आप लोगों को बता चुका है कि श्याम क्या है, एक बॉय है, ठीक है। अगर कहीं पे भी लिखा रहे राम और सीता, मतलब आप लोगों को पहले से ये नहीं सोचना है कि ये क्या है, मेल होगा, ये क्या है, फीमेल होगा। हो सकता है फीमेल का नाम राम हो, हो सकता है मेल का नाम सीता हो, ठीक है। ये तो हमें पता रहता है कि राम है मतलब लड़का ही है, सीता मतलब लड़की है। लेकिन Blood Relation के क्वेश्चन में जब तक का हमें जेंडर नहीं पता रहेगा हम क्या करेंगे, उसे नहीं बता सकते कि राम क्या है, एक लड़का ही है, राम हो सकता है लड़की हो, सीता क्या लड़की है, हो सकता है कि लड़का हो। हमें नाम से मतलब नहीं है, हमें उनका जेंडर पता होना चाहिए कि मेल है कि फीमेल है, ठीक है। यहाँ पे तो बोल दिया है कि अ बॉय श्याम मतलब एक लड़का है श्याम, आपको पता चल गया श्याम क्या है, एक लड़का है, ठीक है।
अब श्याम लड़का है तो वो क्या बोल रहा है कि फ़ोटो में जो लड़का है वो क्या है, सन है किनका, ओनली सन किसका, मेरी मम्मी का। अब मैं कहाँ से जाऊँगी, my mother बोल दिया उसने, तो my mother मतलब माय यहाँ पे किसके लिए यूज़ हो रहा है, श्याम के लिए। कैसा पता चला, क्योंकि श्याम ही बोल रहा है कि मेरी मम्मी, ठीक है, श्याम बोल रहा है तो श्याम क्या बोलेगा, my mother. तो किसकी मदर की बात हो रही, श्याम की। तो अब हम चलते हैं श्याम की मदर की बात हो रही, मतलब श्याम, श्याम क्या है, एक बॉय है, इसकी क्या है, मदर, ठीक है, श्याम की मदर है। ये क्या आ गई, फीमेल आ गई। The only son of my mother, ये बोल रहा है कि मेरी मम्मी का इकलौता बेटा, और जब ये फी मेल मेंबर ही है तो इकलौता बेटा कौन हुआ, श्याम। मतलब ये बात किसी कर रहा है, खुद की ही बात कर रहा है, ठीक है, कि इकलौता लड़का मेरी मम्मी का, मतलब मैं इकलौता लड़का ही हूँ, तो मैं लड़का ही हूँ, श्याम मतलब क्या है, लड़का ही है, तो इसकी मम्मी का इकलौता बेटा कौन हो जाएगा, श्याम हो जाएगा, ठीक है। The only son of my mother इतना हो गया। अब क्या बोलेंगे, he is the son, he is the son of किनका सन है, श्याम का। कैसे पता चला, श्याम बोल रहा है कि मेरी मम्मी के, मेरी मम्मी के इकलौता बेटा का बेटा, ठीक है, वो क्या है, वो बॉय है, मेरी मम्मी के इकलौते बेटे का बेटा, ठीक, वही क्या है उस फोटोग्राफ में है। तो श्याम क्या रिलेटेड हुआ उस बॉय से, श्याम क्या हो गया बॉय का पापा, तो आंसर क्या आ जाएगा, फादर, ठीक है। इसमें श्याम ने खुद की बात की, कैसे पता चला मुझे, my mother बोला उसने, मतलब श्याम की मम्मी, my mother मतलब श्याम की मम्मी, ठीक है, श्याम की मम्मी आ गई है, ये श्याम की मम्मी आ गई, ये फीमेल आ गई, ये मेल आ गया। श्याम की मम्मी का इकलौता बेटा, जब इसका जेंडर मुझे पता है मेल ही है, तो इसका इकलौता बेटा श्याम खुद हो जाएगा। श्याम की श्याम की मम्मी का इकलौता बेटे का बेटा, ठीक, इसका बेटा, तो इसका बेटा ये हो गया, बॉय हो गया, तो श्याम क्या हो गया उसका पापा हो गया, ठीक है, श्याम क्या हो गए उसके पापा हो गए, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, फादर। I hope so कि ये, ये वाला क्वेश्चन आप लोग को क्लियर होगा। चलते हैं एक और क्वेश्चन की तरफ। अब जब सारे क्वेश्चन आएंगे तो आप लोग उसे पॉज कीजिएगा और उसके बाद सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, फिर आंसर देखिएगा कि क्या आपका आंसर मेरे आंसर से मैच कर रहा है, मैच कर रहा है मतलब आप बिल्कुल सही जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं। ये रहा दूसरा क्वेश्चन आप लोग के सामने, क्या लिखा है, point to a boy a woman said. अब यहाँ पे पॉइंटिंग टू अ बॉय मतलब एक महिला है जो क्या है, एक लड़के की तरफ इशारा करते हुए कहती है, he is the only son of, only son of, only son of my grandfather's wife, ठीक है। Then how is the boy related to the woman, ठीक है। हिंदी में भी आप क्वेश्चन देख सकते हैं। अब मैं इसे कैसे सॉल्व करूँगी, अब मैं he is the only son से नहीं जाऊँगी, मैं कहाँ से जाऊँगी, माई से, ठीक है। My grandfather's wife मतलब माई कौन बोल रहा है, वुमन बोल रही है, ये वुमन हो गई, ठीक, ये क्या हो गई, ये वुमेन हो गई। वुमेन क्या बोल रही है, मेरे ग्रैंडफादर की, मेरे ग्रैंडफादर की वाइफ, ठीक, ये मेरे ग्रैंडफादर हैं, ये इनकी वाइफ हो गई, ठीक, मेरे ग्रैंडफादर की वाइफ। अब क्या बोल रही है, only son of my grandfather's wife. Only son of मतलब ओनली सन कौन आ गया ये। अब यहाँ पे ये सवाल नहीं उठना चाहिए कि ये प्लस प्लस क्यों लिया मैंने इसे, हो सकता है कि ये लेडी हो, इनका ओनली बेटा कोई और हो। तो जब भी इस तरीके का क्वेश्चन पूछे आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा, ठीक है, आपको क्वेश्चन में दिया रहेगा। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं लिखा है, यहाँ पे सिर्फ सन की बात हो रही, मतलब मुझे यही लेके चलना है। अगर कभी डॉटर की बात होती वहाँ पे तो क्वेश्चन में लिखा रह जाता है। इस क्वेश्चन की यही खासियत होती है। यहाँ पे कुछ बच्चे इसे समझ नहीं पाते हैं, बट सामने पे ही लिखा रहेगा ओनली सन, मतलब लिखा है मतलब किन की बात हो रही है, ये बेटा ही होगा, डेफिनेटली ये बेटा होगा, ठीक है। अगर बेटी होती तो यहाँ पे सामने पे क्वेश्चन में लिख दिया रहता कि डॉटर है, ठीक है, ये लिख दिया रहता। तो हम कहाँ पे पहुँचे थे, वुमेन, वुमेन मैंने पहुँच गया, वुमन, ये वुमन आ गई। इनका क्या हुआ, इनकी ग्रैंडफादर ये हो गए, इनकी वाइफ कौन आ गई, इनकी ग्रैंड मदर, इनके इकलौते बेटे। क्या बोल रहा, माई ग्रैंडफादर्स वाइफ मतलब वुमेन की ग्रैंडफादर की वाइफ, ग्रैंड मदर, उनके इकलौते बेटे कौन आ गए ये। फिर बोला है एक बार और उनके इकलौते बेटे, इसका इकलौता बेटा कौन हो जाएगा, इसका इकलौता बेटा यहाँ पे रहेगा कोई, कोई रहेगा इकलौता बेटा सन। कितने बार बोला है इकलौता बेटा, तीन बार बोला है केवल बेटा, तो ये पहला सन आ गया सन वन, ये कौन आ गया सन टू आ गया, ठीक है। कैसे पता चला इकलौता बेटा मैंने अलग से क्यों लिया, क्योंकि मुझे यहाँ पे पता है ये क्या है, एक वुमेन है, तो ये क्या हो जाएंगे, एक मेल हो जाएंगे, ठीक है। ये जब फीमेल मेंबर है तो इकलौते बेटे सन मेंबर होंगे, है ना। अब क्या बोला है, एक बार और बोला है इकलौते, मतलब इसका भी एक क्या है, बेटा है। ये क्या आ गया मेरा सन थ्री। का डायग्राम मैं और बना लेती हूँ ताकि आप लोग को बेटर समझ आए। क्या लिखा है इसमें, जो वुमेन है ये क्या हो गई, एक वुमेन हो गई, ठीक। क्या बोला है, माई ग्रैंडफादर्स वाइफ, मतलब इनके ग्रैंडफादर जो है उनकी वाइफ रहेगी इनकी ग्रैंड मदर, ठीक है। ये बात समझ आई, इतना हो गया। अब क्या बोल रहा है, only son of, only son किसके लिए यूज़ है, इनके इकलौते बेटे, ये हो गया सन वन, ठीक है। उनका भी एक सन वन का जो है उनका भी इकलौता बेटा, ये क्या आ गया सन टू। अब मैंने सन टू यहाँ पे क्यों लिया, क्योंकि मुझे पता है ये वुमेन है तो ये क्या होंगी, फीमेल मेंबर होंगी, और सन वन का जो इकलौता बेटा है वो कोई और रहेगा, तो मतलब सन टू आ गया। अब बोल रहा है इसका भी इकलौता बेटा, आप क्वेश्चन में देख सकते हैं तीन बार लिखा है ओनली सन, मतलब इस इनकी जो ग्रैंड मदर ग्रैंड फादर है उनकी वाइफ, उनकी वाइफ का बेटा, फिर उनकी उनका बेटा, फिर उनका बेटा, ठीक है। तीन बार बोला इसने ओनली सन, तो ओनली सन पहला ये आ गया, दूसरा ये आ गया, तीसरा ये आ गया, ठीक है। मतलब बॉय कौन हुआ, ये बॉय हुआ, ठीक है। ओनली सन बोला है, he is the only son, मतलब ये क्या है, उस बॉय की बात हो रही है। अब क्या पूछा है, the boy related to the woman, मतलब ये बॉय इस वुमेन से कैसे रिलेटेड है, तो वुमेन के भाई का बेटा, इनका क्या हो जाएगा, नेफ्यू। वुमन का आप, आप एक लड़की हैं, आपका भाई है, उनका बेटा आपका क्या लगेगा, भतीजा मतलब नेफ्यू। तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा इसका, नेफ्यू, भतीजा, ठीक है, ये इसका आंसर आएगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन ये रहा आप लोग के सामने, क्या बोल रहा है, pointing to a lady Anshul said, एक लेडी की तरफ इशारा करते हुए अंशुल क्या कहता है। अब यहाँ पे अंशुल क्या है, लड़का है कि लड़की है, ये हमें पता है क्या नहीं, क्योंकि यहाँ पे बॉय और गर्ल कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, इसे अंशुल को हम कुछ भी नहीं बोल सकते कि ये एक लड़का है कि ये एक लड़की है, तो इसे हम वैसे ही रहने देंगे, ठीक है। अंशुल बोलता है she is the daughter of the women, she is the daughter of the women who is mother of husband of my mother, how is Anshul's mother related to the lady. इस बार अंशुल का रिश्ता नहीं पूछा है, इस बार कैसे पूछा है, इस बार पूछा है अंशुल की मदर का रिलेशन पूछा गया है उस लेडी के साथ, ठीक है। कौन सी लेडी वो हम अब पता करते हैं। तो चलिए अब हम इस क्वेश्चन में भी कहाँ से जाएंगे, मैंने देखा my mother लिखा हुआ है, मतलब अंशुल की मदर अंशुल बोल रहा है, तो ये अंशुल आ गया। अंशुल की मदर ये मेल है कि फीमेल मैं नहीं बोल सकती, तो मैं भी कुछ भी नहीं लिखूंगी, ठीक। ये आ गई इनकी मदर आ गई, मदर है तो फीमेल आ गई, ठीक है। My mother मतलब अंशुल की mummy, husband of my mother मतलब इनके पापा अंशुल के, तो ये क्या आ गए अंशुल के पापा, ठीक है, अंशुल के पापा आ गए। अब क्या बोल रहा है, she is the daughter of the women who is mother of husband of my mother. ये क्या बोल रहा है, अब यहाँ से आप लोग को क्वेश्चन समझने की ज़रूरत है। She is the daughter of the women, वो लेडी क्या है, बेटी है, किनकी बेटी है, जो क्या है हस्बैंड ऑफ my mother, इतना तो समझ आया, हस्बैंड ऑफ my mother. अब क्या बोल रहा है, जो क्या है उसकी मम्मी के, मतलब इसके हस्बैंड है जो, उनकी कोई मदर होगी, इनकी बेटी होगी, ठीक है, बेटी है वो, वही बोल रहा है। Pointing to a lady Anshul said she is the daughter. She किसके लिए बोला जा रहा है, इस औरत के लिए बोला जा रहा है। डायग्राम को और बता देती हूँ ताकि आप लोग को आसानी से ये समझ आए। तो एक बार मैं इसे ड्रॉ करती हूँ स्टार्टिंग से, आप लोग ध्यान से सुनिएगा इसे, ठीक है। क्या बोल रहा है, my mother मतलब अंशुल, ठीक, ये अंशुल आ गए, इनकी मदर आ गई कोई, ये मदर है इनकी, इनकी मदर के हस्बैंड, ठीक है, मतलब इनके क्या आ गए, वो फादर आ गए, ठीक। इनके फादर की भी mother, mother of husband of my mother बोल रहा है, इनकी अंशुल है, अंशुल my mother मतलब अंशुल की mummy, husband of my mother मतलब अंशुल के पापा, अंशुल के पापा की मम्मी क्या हो जाएगी, अंशुल की ग्रैंड मदर, ठीक है।
ग्रैंड मदर हो गई अंशुल की मम्मी के लिए बोल रहा है, who is the mother of बोल रहा है ना, द वुमेन। द वुमेन किसके लिए यूज़ हो रहा है अब यहाँ पे, अंशुल की ग्रैंड मदर के लिए, मतलब अंशुल के पापा की मम्मी के लिए, है ना। अभी क्या बोल रहा है, she is the daughter of the woman, यही द वुमेन है, यही द वुमेन है, इनकी डॉटर बोल रहा है, मतलब इनकी कोई एक बेटी होगी, डॉटर होगी, ठीक है, इसके लिए बात कर रहा है वो। तो अंशुल की मम्मी का इस लेडी के साथ क्या रिलेशन है, तो सिस्टर इन लॉ, ठीक है, क्या रिलेशन है, सिस्टर इन लॉ। अब आप लोग को क्लियरली समझ आ गया होगा, मैंने दोबारा डायग्राम भी बना दिया, आप लोग को I hope so कि ये क्लियर होगा, ठीक है। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि ये रहा, इंट्रोड्यूसिंग अ बॉय, एक लड़की का परिचय देते हुए एक लड़की कहती कि he is the son of the daughter of the father of my uncle, how is the boy related to the girl. इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं स्टार्टिंग पे लिखा हुआ है he is the son of the daughter, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान रखना है, हमें डॉटर की बात हो रही है, ठीक है। क्या बोल रहा है, माय अंकल, मतलब यहाँ पे एक कौन बोल रहा है, लड़की बोल रही है, तो ये गर्ल आ गई, गर्ल का अंकल ये आ गया, ये इनके अंकल आ गए, ठीक है। ये भाई हैं क्योंकि इनके, हो सकता है ये फीमेल हो, हो सकता है ये मेल हो, मुझे अभी नहीं पता, ठीक है। अभी कैसे लूँगी मैं, क्या बोल रहा है, माय अंकल हो गया, the father of my uncle, uncle के फादर ले लिया मैंने, ठीक है, अंकल के फादर आ गए, ये फादर आ गया। उसके बाद he is the son of the daughter of the father, daughter है इनकी, फादर की डॉटर, मतलब इनका मेल, इनका जेंडर मुझे पता चल गया क्या है। ये जब मेल मेंबर है, अंकल है, तो इनका जेंडर क्या आ गया, फीमेल आ गया, मतलब ये क्या हो गई, इनकी डॉटर हो गई, ठीक है। यहाँ से आप लोग को अब ये क्लू मिल चुका है कि ये क्या है, डेफिनेटली ये क्या है, फीमेल मेंबर होंगी। अब इनका बेटा बोल रहा है, तो ये गर्ल है, तो ये क्या हो गई, एक फीमेल है, तो इनका बेटा क्या हो जाएगा, एक मेल मेंबर हो जाएगा, ठीक है। आ रहा है समझ में? एक बार और बना देती हूँ डायग्राम को। क्या बोल रहा है, माय अंकल, मतलब इस लड़की का, ये लड़की है तो ये फीमेल हो गई, इस लड़की का अंकल ये है अंकल, मतलब प्लस ये मेल मेंबर हो गया। ये मुझे नहीं पता ये फीमेल है कि ये मेल है। अब हम क्वेश्चन को आगे पढ़ते हैं। The father of my uncle, मतलब अंकल के पापा आ गए, ये मेल मेंबर आ गए। The daughter of the father, ये फादर हुए थे, इनकी डॉटर, ये जब मेल मेंबर है तो ये डेफिनेटली क्या हो जाएंगी, फीमेल मेंबर, ये क्या आ गई, डॉटर आ गई। अब क्या बोल रहा है, he is the son of the daughter, ये डॉटर है तो इनका सन, इनका सन मैं यहाँ पे ले लूँगी। क्यों यहाँ पे लूँगी, क्योंकि ये क्या है, ऑलरेडी एक लड़की है, तो ये सन तो हो नहीं सकते, तो सन कौन होंगे, एक और होंगे सन, ये रहे सन।
ये क्या है, ये ये है एक बॉय है, ही इज़ द सन बोला है, मतलब ये क्या है, एक बॉय है। इसी बॉय की बात हो रही है। अब रिलेशन किसका किसके साथ पूछा है, how is the boy related to the girl, ये बॉय इस लड़की से कैसे संबंधित है, तो इस लड़की का ये क्या है, भाई है, मतलब क्या है, ब्रदर है, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा इस क्वेश्चन का, भाई, भाई आंसर आ जाएगा, भाई मतलब ब्रदर, ठीक है। आई होप सो कि इतना आप लोगों को क्लियर होगा और अब आप इंडिकेटिंग Blood Relation को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। हमें बस कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, हमें ध्यान देना है वो सन बोला है कि डॉटर बोला है, ताकि हमें इनका जेंडर पता चल जाए। दूसरी बात हमें क्या ध्यान रखनी है, दूसरी बात हमें ये ध्यान रखनी है कि हम जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो हम कभी भी स्टार्टिंग से नहीं जाएंगे, हम हमेशा जाएंगे लास्ट से, और वो भी माई, हीज़, हर ऐसा कुछ लिखा रहेगा, पर हमेशा माई ही लिखा हुआ दिखेगा, क्योंकि जो कह रहा है, जो बोल रहा है, वो अपने आप से लेके बताएगा कि वो मेरी ऐसा ऐसा है, ठीक है, कि वो मेरा ऐसा ऐसा है रिश्ता, ठीक है। तो हमेशा माई लिखा हुआ आप लोग को दिख जाएगा और जहाँ पे ये दिख जाएगा हमें वहीं से क्वेश्चन को स्टार्ट कर देना, सॉल्व करना, ठीक है। आई होप सो कि आज की क्लास आप लोग को समझ आई होगी और ये आप लोग के लिए हेल्पफुल होगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा ताकि बहुत सारे लोग हमसे जुड़ सकें और उनको भी हमारा ये जो वीडियो है Reasoning का वो उन तक पहुंच सके, ठीक है। तो चलिए क्लास को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.